जी हां दोस्तों, इंडिया और न्यूजीलैंड महिला क्रिकेट टीम के बीच 5 वनडे मैचों की सीरीज खेली जा रही है। दोनों टीमों के बीच पहला वनडे मैच शनिवार को क्वींसलैंड में खेला गया, जिसमें भारतीय महिला टीम को मेजबान न्यूजीलैंड के हाथों 62 रनों से करारी शिकस्त झेलनी पड़ी। जानकारी दे दोस्तों, किस तरीके से पहले बल्लेबाजी करते हुए न्यूजीलैंड ने सूजी बैट्स की शतकीय पारी की बदौलत 275 रन बनाए। जवाब में भारतीय महिला टीम भी पीछे नहीं हटी, जहां 49.4 ओवर तक 213 रनों पर ही ढेर हो गई, लेकिन कोशिश उनकी पूरी थी। कप्तान Mithali Raj के अर्धशतक के अलावा भारतीय बल्लेबाज एक बार फिर नाकाम रही। अपना 221वां वनडे खेल रही 39 वर्षीय मिताली ने शानदार परफॉर्मेंस की और कायम रखते हुए पिछली 11 पारियों में वो 7 अर्धशतक जड़े हैं। उन्होंने 73 गेंदों में 6 चौके की मदद से 59 रन की बेहतरीन पारी खेली। भारतीय महिला टीम ने पिछले वनडे में गत वर्ष सितंबर में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सबसे बड़े लक्ष्य 265 रन को हासिल करके जीत दर्ज करी थी। उम्मीद यहां पर भी थी, लेकिन यह पॉसिबल नहीं हो सका। उस जीत के साथ भारतीय टीम ने ऑस्ट्रेलिया को 26 मैचों में का जीत का सिलसिला भी तोड़ा था। 4 देशों के खिलाफ 1-1 हजार रन बनाकर चार्लेट एडवर्ड्स की बराबरी की। आपको बता दें, मिताली ने वनडे क्रिकेट में 4 अलग अलग टीमें ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, श्रीलंका और न्यूजीलैंड के खिलाफ 1-1 हजार रन पूरे करने के साथ ही चार्लेट एडवर्ड्स की बराबरी भी कर ली है। न्यूजीलैंड के खिलाफ भारतीय महिला वनडे में 1000 रन पूरे करने वाली पहली वो भारतीय क्रिकेटर बन चुकी हैं महिला के रूप में। Yastika Bhatia ने उनका बखूबी साथ निभाया और किस तरीके से तीसरे नंबर पर उतरी थी। उन्होंने 63 गेंदों पर 41 रन बनाए और दोनों ने मिलकर 88 रनों की पार्टनरशिप की। Hayley Jensen की शॉर्ट गेंद पर हालांकि वह अपना विकेट गंवा बैठी। भारत को Harmanpreet Kaur के खराब फॉर्म का खामियाजा भी भुगतना पड़ रहा है। बिग बैश लीग में प्लेयर ऑफ the tournament रही हरमनप्रीत ने 22 गेंदों में 10 रन बनाए। पिछली 5 पारियों में उनका अगर स्कोर कार्ड की बात करें तो 10 रन, 16 रन, 19 रन, 1 रन और नाबाद 30 रन रहा। 4 मार्च से शुरू हो रहे वर्ल्ड कप से पहले भारत के लिए चिंता का सबब है। स्टार बल्लेबाज स्मृति मंधाना के क्वारंटाइन का समय बढ़ाए जाने से भी भारत की बल्लेबाजी कमजोर लग रही है। लेकिन जानकारी दी दोस्तों किस तरीके से न्यूजीलैंड के सूजी बैट्स ने अपना 11वां वनडे शतक लगाया, लेकिन भारत ने आखिरी 5 विकेट 25 रन के भीतर लेकर मेजबान के 48.1 ओवर में 275 पर रोक दिया था। सूजी को 14 के स्कोर पर जीवनदान भी मिला, जब Pooja Vastrakar की गेंद पर Rajeshwari Gayakwad ने पॉइंट में उनका कैच छोड़ा। इसके पूरा फायदा उठाकर सूजी ने 111 गेंदों में 10 चौके की मदद से 106 रन की एक बेहतरीन पारी खेली। लेकिन कुल मिलाकर दोस्तों निष्कर्ष यही निकला कि टीम इंडिया की इस मुकाबले में करारी हार हुई और इस हार का बदला लेने के लिए अगले मुकाबले में टीम इंडिया महिला बहुत जल्द उतरती नजर आएगी और क्या ये कमाल कर पाएगी, ये देखना अब होगा दिलचस्प। Next9sports की।